नमस्कार। आज हम जिस टॉपिक के बारे में बात करेंगे वो है क्लासिफिकेशन ऑफ फिशेज। पिछले वीडियो में फिशेज क्लासिफिकेशन में साइक्लोस्टोमेटा, उसके पश्चात ग्नैथोस्टोमेटा के अंतर्गत कॉन्ड्रिक्थिस फिशेज के बारे में हम बात कर चुके हैं। इस वीडियो में फिशेज के वर्ग ऑस्टिक्थिस, जिसमें अस्थिल मछली आती है, बॉनी फिशेज आती है, जिनके बारे में हम बात करेंगे। इस वर्ग के अंतर्गत जो उपवर्ग है, दो को उनको मान्यता दी है, दो उपवर्ग है मुख्य, सार्कोप्टेरिजियाई और एक्टिनोप्टेरिजियाई, जिसके अंतर्गत ये पूरा ऑस्टिक्थिस मछलियों का क्लासिफिकेशन डिपेंड करता है। अब हम बात करते हैं कि जो ऑस्टिक्थिस है या ऐसी अस्थिल मछलियाँ जिनमें अंतःकंकाल बोन का बना हुआ होता है, उनके मुख्य लक्षण क्या है। मछलियों के सामान्य लक्षण हमने पिछले वीडियो में भी देखे हैं। सामान्य लक्षण मछली का जो शरीर है, जिस परिस्थिति में मछली रहती है, जिस वातावरण में रहती है, उसके अनुसार उनका शरीर ढलता है। इसमें प्रथम जो सामान्य लक्षण है, सभी प्रकार के जल, यानी स्वच्छ जल, खारे जल, खारे जल को लवणीय जल भी कहते हैं, गर्म पानी के स्रोत या ठंडे पानी में भी ये मछलियाँ रहती है। इनका शरीर तकु आकार, स्पिंडल शेप या धारा रेखित स्ट्रीमलाइन होता है, यानी ज़्यादातर मछलियाँ ऐसी होती है जिसमें आगे इनका जो मुख है या उसको प्रोथ कहते हैं, आगे की तरफ से पॉइंटेड होती है, जिससे कि पानी आसानी से दो भागों में विभाजित हो जाता है। दो प्रकार के पंख है, इसमें मध्यस्थ और युग, युग्मित उपास्थि या अस्थि की पंख रेज, फिन रेज जो है, यानी कि जो पंख है इनके फिन्स है, उसमें अंदर सपोर्टेड लाइन जैसी स्ट्रक्चर होती है, जो कि इसको अंदर की तरफ से मजबूती प्रदान करती है, वो अंतःकंकाल में आती है, वो फिन रेज है, उनके द्वारा ये सपोर्टेड रहता है। और पुच्छ प्राय समपाली पुच्छ, यानी पूंछ में जो फिंच पाया जाता है उसकी जो पालियां है वो समान सी होती है। अनेक श्लेष्मल ग्रंथियों युक्त त्वचा, जिसमें अंत स्थापित प्राय तीन प्रकार के चर्मीय शल्क। पिछले वीडियो में हमने जो बात करी थी उसमें केवल प्लेकेड स्केल्स पाए जाते हैं, जबकि यहाँ पर तीन प्रकार के शल्क इन मछलियों में पाए जाते हैं, गैनॉइड, साइक्लॉइड या टीनॉइड। इनमें से कुछ मछलियां शल्क रहित भी होती है या प्लेकॉइड शल्क अनुपस्थित होता है।
अंतकंकाल मुख्यतः अस्थि का, यानी ऑस्टियोन मीन्स बोन, अस्थि, और इक्थियस मीन्स फ़िश, यानी जिसमें ऐसी मछलियाँ जिनमें अंतकंकाल हड्डियों का बना होता है या बोन्स का बना होता है। इसमें स्टर्जियन तथा कुछ अन्य में उपास्थिति भी है, उपास्थि का भी कंकाल है, कुछ एक्सेप्शंस हैं इनके। नोटोकार्ड स्पष्ट कशेरुका या वर्टिब्रे द्वारा विस्थापित है। श्रोणी मेखला पेल्विक गर्डल प्राय छोटी, साधारण या अनुपस्थित। आलिंगक अनुपस्थित, यानी कि उसमें हमने देखा था कि क्लॉस्पर है वो पंख के साथ लगा हुआ पाया जाता है, जबकि इसमें आलिंगक है क्लॉस्पर वो अनुपस्थित होता है। मुख अंतस्थ या उपांतस्थ हनु पर प्राय दंत होते हैं। अवस्कर का अभाव होता है, जबकि कॉन्ड्रिक्थिस मछलियों में अवस्कर पाया जाता है, यहाँ पर गुदा छिद्र पाया जाता है। श्वसन अस्थिल क्लोम चापों पर लगे चार जोड़ी क्लोमों गिल्स के द्वारा होता है, जो प्रत्येक ओर एक कॉमन प्राच्छद या ऑपरकुलम द्वारा ढके रहते हैं। वायुकोश एयर ब्लैडर, हम बात करते हैं कि मछलियों में पहले केवल गिल से श्वसन होता था और गिल्स से धीरे धीरे हम बढ़ते हैं, इनके जो रेस्पिरेटरी ऑर्गन है उसमें एयर सैक या वायुकोश का धीरे धीरे विकास हुआ, जिनमें एक्स्ट्रा वायु उपस्थित होती है तो मछली जल से बाहर कुछ समय तक श्वसन कर सकती है। वातावरण के अंतर्गत इनमें ये वाताशय है या स्विम ब्लेडर है, इसमें हवा भरी रहती है, जो फेरिंग से जोड़ने वाली नलिका सहित या नलिका बिना होते हैं। कुछ जैसे डिप्नोइन में वायु आशय फुफ्फुस सदृश, यानी कि मैमेलियंस या अन्य प्राणियों के फुफ्फुस के समान होता है। इनका हृदय द्विकक्षीय, एक आलिंद और एक निलय होता है। सिरा कोटर यानी कि साइनस वेनोसस या धमनी शंकु, कोनस आर्ट्रियस उपास्थिल उपस्थित होते हैं और महाधमनी चाप एओर्टिक आर्चेज चार जोड़ी होते हैं। लाल रुधिर कणिकाएँ केंद्रक युक्त होती है और अंडाकार होती है तथा ताप इनका परिवर्तनशील होता है या असमतापी होते हैं, पोइकिलोथर्मस। प्रौढ़ में गुर्दे या हम इसको मध्य वृक्कीय कहते हैं, किडनी जो पाई जाती है, उत्सर्जन यूरिया उत्सर्जी होते हैं। मस्तिष्क में अत्यंत छोटे घ्राणपिंड, छोटा सेरेब्रम तथा सुविकसित दृढ़ पिंड और सेरिबेलम होता है। कपाल तंत्रिकाएँ दस जोड़ी होती है। पार्श्व रेखा तंत्र सुविकसित होता है और आंतरिक कर्ण में तीन अर्धवृत्ताकार नलिकाएँ होती है। लिंग पृथक पृथक होते हैं। जनन ग्रंथियां युग्मित होती है। निषेचन प्राय अधिकांशतः बाह्य होता है और इनमें अंड प्रजक और बहुत ही कम अंड जरायुज ओवोविविपेरस होती है या सजीव प्रजक होती है।
अंडे सूक्ष्म से 12 मिलीमीटर 12 एम एम तक बड़े होते हैं और विदलन इनमें अंशभंजी होता है, यानी कि पूरा जो मटेरियल है वो पहली बार या दूसरी बार का जो डिवाइडेशन होता है, क्लीवेज होता है, उससे डिवाइड नहीं होता, सुपरफिशियल है केवल। परिवर्धन प्रत्यक्ष बिरले ही कायांतरित होते हैं। अब हम इसके वर्गीकरण की बात करें तो इनका जो वर्गीकरण है, ऑस्टिक्थिस वर्ग के अंतर्गत वास्तविक अस्थिल मछलियां हैं, एक बड़ा समुदाय है। इनमें स्वच्छ जलवासी तथा समुद्रवासी दोनों प्रकार की बीस हजार से भी अधिक जीवित जातियां हैं। इनमें कार्प है, पर्च है, बॉस है, ट्राउट है, असल मीन या कैटफिश है तथा चूसक मीन इत्यादि है। कुछ स्वच्छ जलवासी प्रारूप भी है। लवणीय जल की प्रतिनिधि मछलियां जिसमें टारपोन है या मैकरल है, ट्यूना है, ताड़मास है, बैराकुडा है, उड़न मिस फिश है, फ्लाइंग फिश इत्यादि ऑस्टिक्थिस का अंतर्गत आती है। और इसका जो वर्गीकरण है वो ऐसे रोमर के अनुसार दिया गया है जिसे स्टोरर तथा यूसिंगर सहित अधिकांश लेखकों ने अपनाया है। केवल दो उपवर्ग जैसा कि मैं पहले बताया हूँ, एक्टिनोप्टेरिजियाई तथा सार्कोप्टेरिजियाई, दो उपवर्गों में मछलियों को डिवाइड किया गया है और प्रत्येक उपवर्ग के अंतर्गत महत्वपूर्ण गणों को शामिल किया गया है। अब हम बात करते हैं इसके अंदर पहला उपवर्ग। पहला उपवर्ग है सार्कोप्टेरिजियाई और सार्कोप्टेरिजियाई के अंतर्गत दो गण हैं, क्रोसोप्टेरिजियाई और डिप्नोयन। तो सार्कोप्टेरिजियाई है, जैसा कि इसके नाम से हमें दिख रहा है, सार्कोन्स मीन्स फ्लैसी मांसल और टेरिजियम मीन्स पंख, यानी इनमें युग्मित पंख होते हैं, पाद समान या पाली में लोब सल्को द्वारा आच्छादित एक मांसल व अस्थिल केंद्रीय अक्ष सहित उपस्थित होते हैं। पुच्छ पंख दो, पुच्छ पंख अधिरज्जु पाली युक्त यानी इपिकोडल सहित विषम पाली वाले होते हैं। घ्राण क्रोश प्राय आंतरिक नासाद्वार या कोएनी जिसको कहते हैं द्वारा मुख गुहा से जुड़े रहते हैं। अतः उपवर्ग का पहले का नाम कोएनिक्थिस था, जिसे बाद में चेंज कर दिया गया। लोक प्रचलित नाम मांसल पंखित यानी फ्लैसी फिंड, सेपाली पंखित लोब फिंड या वायु श्वसन मीन या एयर ब्रीथिंग फिश है। यह दो गणों का अधिगण या गणों को विभाजित किया गया है, जिसमें क्रॉसोप्टेरिजियाई और डिप्नोइन। डिप्नोइन महत्वपूर्ण भी है। अब इसमें बात करते हैं हम क्रॉसोप्टेरिजियाई। क्रोसोई मीन्स फ्रिंज यानी झालर और टेरिक्स मीन्स पंख। इनमें युग्मित पंख है, पाली युक्त होते हैं, लोवेट होता है और पुच्छ पंख तीन पाली युक्त होता है। प्री मैक्सिली तथा मैक्सिली उपस्थित होते हैं, आंतरिक नासारंध्र उपस्थित या अनुपस्थित होता है और श्वास रंध्र उपस्थित होता है। वायु आशय जिनको एयर ब्लैडर कहते हैं, जिनमें हवा भर जाती है, अपशेषी है। उदाहरण आद्य मांसल पंखित विलुप्त मीन केवल एक वंश जीवित है, लेटिमेरिया। दूसरा है इसमें गण डिप्नोइन या डिप्नोई, डिप्नोई मीन्स डबल और नोई मीन्स श्वसन, ब्रीथिंग। तो माध्यमिक जो पंख है मीडियन फिन है, सतत होकर द्विसमपाली पुच्छ बनाता है, आप पीछे तक जाता है। प्री मैक्सिली मैक्सिली अनुपस्थित होता है, आंतरिक नासारंध्र उपस्थित तथा श्वास रंध्र अनुपस्थित, वायु आशय अकेला या दो तथा फुफ्फुस सदृश, फुफ्फुस सदृश। अब उदाहरण है इसमें फुफ्फुस मीन, लंग फिशेज और तीन जीवित वंश है जिनके बारे में हम पीछे भी पढ़ेंगे, एपिसिरोटोडस, नोटोप्टेरस और लेपिडोसाइरन। ये अलग से हम इसके अंतर्गत टॉपिक दिया गया है डिप्नोइंस, उसमें पढ़ेंगे। अब बात करते हैं हम एक्टिनोप्टेरिजाई उपवर्ग की। एक्टिनोप्टेरिजाई उपवर्ग में सुपर ऑर्डर बांटे गए हैं, जिसमें पहला सुपर ऑर्डर है कॉन्ड्रोस्टियाई, दूसरा सुपर ऑर्डर है होलोस्टियाई और तीसरा सुपर ऑर्डर है टीलोस्टियाई। प्रत्येक सुपर ऑर्डर के अंतर्गत एक दो गण दिए गए हैं, लेकिन तीसरा जो और सुपर ऑर्डर है टीलोस्टियाई, इसमें पंद्रह गण शामिल है। अब हम बात करते हैं उपवर्ग एक्टिनोप्टेरिजियाई। एक्टिनोप्टेरिजियाई के अंतर्गत एक्टिस मीन्स रे तथा टेरिक्स मीन्स फिन, पंख। युग्मित पंख पतले तथा चौड़े, मांसल आधारी पालियो, फ्लैसी बेसल लोब्स विहीन तथा चर्मीय पंख रे द्वारा अवलंबित। केवल एक पृष्ठ पंख जो विभाजित हो सकता है, पुच्छ पंख अधिरज्जु पाली रहित और घ्राण कोश मुख गुहा से जुड़े नहीं होते हैं। लोक प्रचलित नाम रे पंख मीन है। तीन अपवर्गों या इंफ्रा क्लासेज या अधिगणों के अंतर्गत इसको विभाजित किया गया है, जैसे मैं पहले नाम बता चुका हूं, कॉन्ड्रोस्टियाई, होलोस्टियाई तथा टीलियोस्टियाई। तो कॉन्ड्रोस्टियाई है, कॉन्ड्रोस मीन्स कार्टिलेज उपास्थिल तथा ऑस्टियन मीन्स बोन अस्थि। उपास्थिल और अस्थिल दोनों प्रकार का इसमें साथ में सम्मिलित कंकाल तंत्र पाया जाता है। मुख द्वार बड़ा होता है। सल्क गैनाइड, जिसमें तीन प्रकार के सल्क हमने इन्हें बताए थे, उसमें गैनाइड सल्क भी एक प्रमुख सल्क था। और अब हम बात करते हैं इसकी पुच्छ पंख विषमपाली और आद्य रे पंखित मीन या उपास्थिल गैनोइड्स की। इसमें दो गण हैं, पॉलिप्टेरिफॉर्मिज सम चतुर्भुजी गैनोइड सल्क और सपाली अंशपंख युक्त। पृष्ठ पंख में आठ या अधिक पंखिकाएं, कंकाल अस्थि में ऑसिफाइड। उदाहरण है पॉलिप्टेरस। दूसरा गण है ऐसी ऐसी पिंसरी फॉर्मीज। ऐसी पेंसरी फॉर्मीज के अंतर्गत अस्थिल या गेनाइड प्रसल को स्क्यूट्स को छोड़कर सल्क रहित कंकाल अधिकांशतः उपास्थिल। उदाहरण एसीपेंसर और पॉलियोडोन या पेडल मीन। अब हम बात करते हैं दूसरे सुपरगण अधिगण की, वो गण है टीलोस होलोस्टियाई। होलो मीन्स संपूर्ण, H O L O S, यहाँ होलोस का मीन संपूर्ण एंटायर से है, और ऑस्टियन मीन्स बोन, अस्थि। मुख द्वार छोटा होता है, सल्क गैनाइड या साइक्लाइड होता है, पुच्छ पंख विषमपाली युक्त हेट्रोसर्कल होता है, और माध्यमिक रे पंखित मीन या कॉन्ड्रोस्टियाई या टीलोस्टियाई के बीच अंतर्वर्ती या ट्रांजिशनल होता है। अब इसमें दो गण हैं, हम पहले गण की बात करते हैं एमीफॉर्मिज और सेमियोनोटिफॉर्मिज। एमीफॉर्मिज के अंतर्गत पतले कोर छादी ओवरलैपिंग साइक्लॉइड स्केल्स है, प्रोथ सामान्य व गोलाकार है और पुच्छ पंख लंबा है। उदाहरण है इसकी एमिया फिश। दूसरा ऑर्डर है सेमियोनोटिफॉर्मिज। सेमियोनोटिफॉर्मिज के अंतर्गत तिर्यक पंक्तियों में व्यवस्थित समचतुर्भुजी गैनॉइड सल्क होते हैं। प्रोथ यानी मुंह का आगे का जो हिस्सा है तथा शरीर लंबे होता है। उदाहरण है लेपिडोस्टियस या लेपिसोस्टियस। अब बात करते हैं हम सुपरगण टीलियोस्टियाई, और ये इस गण के अंतर्गत, इस सुपरगण के अंतर्गत पंद्रह गण आते हैं जिनमें बहुत आ, काफी मात्रा की या हम कहते हैं अधिकांश भाग जो पिसिज वर्ग का है वो सम्मिलित है। मुख द्वार अंतस्थ व छोटा, सल्क साइक्लॉइड टीनॉइड या अनुपस्थित, पुच्छपंख समपाली, एक द्रव स्थितिक हाइड्रोस्टेटिक वाताशय प्राय उपस्थित, जैसे कि एयर ब्लैडर जिसको हम कहते हैं। प्रगतिशील एडवांस्ड या आधुनिक रे पंखित मीन है। इसके ऑर्डर है क्लूपीफॉर्मिज, प्रथम ऑर्डर है क्लूपीफॉर्मिज। इसमें सल्क है, वो सल्क साइक्लॉइड सिर व प्रच्छद पर सल्क नहीं होता है, पंख शूल विहीन, पुच्छ पंख समपाली, श्रोणि पंख उदरीय, वाताशय एक खुली नली या फेरिंग से संबंधित है, श्रवण आशय अनुपस्थित। उदाहरण है क्लूपिया, सार्डिनॉप्स, इसॉक्स या चीतल मीन या नोटोप्टेरस। नोटोप्टेरस जो है उसको चीतल मीन भी कहते हैं। ये इसके प्रमुख उदाहरण। दूसरा गण है इसका, वो है इसको पेलीफॉर्मिज इसको पेलीफॉर्मिज के अंतर्गत गहरे सागर में रहने वाली स्फुरदीप्ति अंगों स्फुरदीप्ति अंगों का मीनिंग होता है जिनसे प्रकाश निकलता है। फोटोफोरेसेंट ऑर्गन सहित प्राणी, असंख्य सूक्ष्म दांतों सहित चौड़ा मुख, वाताशय इनमें अनुपस्थित होती है क्योंकि ये गहरे समुद्र में रहती है, ऊपर की तरफ कम आती है। पृष्ठ तथा गुदा पंख शूल रहित, उदाहरण हार्पोडोन या बॉम्बे डक। साइप्रिनिफॉर्मिज या ऑस्टेरियोफाइसी, वायु आशय से एक वाहिनी फेरिंग्स में खुलती है और वायु आशय तथा आंतरिक कर्ण के बीच बेबर अस्थिकाएं पाई जाती है। उदाहरण साइप्रिनिस, साइप्रिनिस कार्प है, लेबियो रोहिता है। ये ज़्यादातर जो मुख्य जो मछलियाँ है इसी के अंतर्गत है, साइप्रिनिफॉर्मिस के अंदर। लेबियो रोहिता जिसको रोहू कहते हैं, बोटिया या केरेसियस या सुनहरी मछली है, क्लेरियस या मांगुर है, और हेट्रोप्न्यूस्टिस या सैक्रोब्रेंकम या सिंगी जिसको कहते हैं, और बलेगो आटो जिसको पडिन या लौची भी कहते हैं, और मिस्टस या टेगरा, इलेक्ट्रोफोरस या इलेक्ट्रिक ईल भी इसी के अंतर्गत आती है साइप्रिनिफॉर्मिस के अंदर। अब हम बात करते हैं अगले गण एंगुलीफॉर्मिस। एंगुलीफॉर्मिस के अंतर्गत शरीर लंबा तथा क्रस सर्प सदृश यानी लंबा सांप के जैसा होता है। शल्क अवशेषी या अनुपस्थित होते हैं। पृष्ठ में गोदा पंख लंबे तथा संगामी कॉन्फ्लुएंट होता है। श्रोणी पंख अगर उपस्थित है तो उदरीय वायु आशय नलिका युक्त। इसके उदाहरण है एंगुला फिश, म्यूरिन या मोरे फिश। अब पांचवें जो इसमें पांचवा जो गण है उसकी बात करते हैं हम। पांचवा गण है इसमें बेलोनीफॉर्मी या सिमेंटोग्नैथी। सल्क साइक्लाइड अंशपंख बड़े, शरीर पर ऊंचे स्थित होते हैं। उदाहरण ओनन फिश या फ्लाइंग फिश जिसको कहते हैं, एक्सोसीटस, सिप्लेल्यूरस इत्यादि फिशेज है। अब बात करते हैं हम छठे गण की, सिग्नेंथीफॉर्मी या सोलेक्थीज। शरीर पर सुरक्षात्मक शल्क तथा अस्थिल रिंग, बोनी रिंग है। चूसक मुख सहित नलिकाकार, प्रोथ वाताशय बंद इत्यादि होते हैं। उदाहरण है हिप्पोकैम्पस, जिसको हिप्पोकैम्पस कहते हैं या समुद्री घोड़ा कहते हैं, वो उसका उदाहरण है। दूसरा है सिग्नेथस या नलमील और फिस्टुलेरिया या फ्लूट फिश है। अब बात करते हैं हम गण ऑफियोसिफेलिफॉर्मिज या चेनीफॉर्मिज। जो ऑफियोसिफेलिफॉर्मिज है उस उसके अंतर्गत, ऑफियोसिफेलिफॉर्मिज के अंतर्गत प्लेट सदृश सल्कों सहित अवनमित सिर है, वायु आशय लंबा तथा नलिका विहीन है, सहायक श्वसन अंग है, एसेसरी रेस्पिरेटरी ऑर्गन्स है, जिसमें कि आप जानते हो वायु आशय है उपस्थित है। उदाहरण है इसके ऑफिस ऑफियोसिफेलस चेना पंक्टेटस या सर्प मीन जिसको कहते हैं, चना पंक्टेटस या स्नैक हेडेड फिश जिसको कहते हैं। ऑर्डर नंबर आठ सिम्ब्रेकीफॉर्मिज। सिम्ब्रेकीफॉर्मिज के अंतर्गत दक्षिण एशिया और अफ्रीका के सागर तटों पर पाई जाने वाली मछलियों का छोटा सा ग्रुप है। शरीर लंबा, ईल या सर्प सदृश, वास्तविक ईल की निकट संबंधी नहीं है। गिलरंध्र मिलकर एक अनुप्रस्थ अधर दरार बनाते हैं। शल्क युग्मित पंख, फिनरेज तथा वायु आशय का अभाव होता है। उदाहरण एम्फिपनस। अगला है गण नंबर नौ, इसमें मेस्टासेम्ब्रेलिफॉर्मिज। शरीर ईल सदृश, पृष्ठपंख के सामने की ओर स्वतंत्र, शूल नासाद्वार प्रोत के छोर पर नलिकाकार स्पर्शकों पर स्थित। उदाहरण मेस्टासेम्बेलस या मैक्रोग्नेथस। गण दस परसीफॉर्मिज। परसीफॉर्मिज पर पंख शूल उपस्थित होते हैं और दो पृष्ठ पंख है। बेबर उपकरण बेबेरियन एपरेटस उपस्थित है, अनुप सॉरी अनुपस्थित है और वायु आशय नलिका विहीन है। उदाहरण एनावास्फिस लेटिसफिस। अब है ऑर्डर स्कॉर्पेनिफॉर्मिज। स्कॉर्पेनिफॉर्मिज के अंतर्गत अंशपंख तथा सिर बड़े, गिल आच्छद से शूल प्रक्षिप्त, उदाहरण टेरोइस या बिच्छुमीन। ऑर्डर बारह प्लूरोनेक्टिफॉर्मिज। तली निवासी, शरीर चपटा, एक ही पार्श्व पर पड़ा, सिर असममित व दोनों नेत्र ऊपरी या पृष्ठ सतह पर उपस्थित, पृष्ठ पंख तथा गुदा पंख शरीर पर झालर के रूप में। उदाहरण है प्लूरोनेक्टिस सिनेप्ट्यूरा सोलिया। ऑर्डर थर्टीन एकिनीफॉर्मिज। एकिनीफॉर्मिज के अंतर्गत आप देखते हैं कि इसमें प्रथम पृष्ठ पंख सिर पर एक चपटी अंडाकार आसंजक डिस्क या चूसक बनाता है। उदाहरण साइक्लॉइड, शल्क साइक्लॉइड है और वायु आशय का अभाव है इनमें। इनमें चूसक मीन आती है।
एकिनिस। ऑर्डर फोर्टीन टेट्राओडोंटिफॉर्मिस या प्लेक्टोग्नेथी। पैनी चोंच युक्त मजबूत जबड़े, शल्क प्राय शूल में कुछ मछलियां पानी निकलने पर फूल जाती है। उदाहरण डायोडॉन या सेहीमीन, टेट्राडॉन या ग्लोबमीन और ऑस्ट्रेशियन या ट्रंकमीन। अब अंतिम जो ऑर्डर है इसमें लेपीफॉर्मिज। शिकार को अपने चौड़े मुख में आकर्षित करने के लिए सिर पर स्थित पृष्ठ लचीले शूलों में से पहले शूल का सिरा बल्ब सदृश होता है और उसमें संदीप्तिशील या ल्यूमिनिसेंट अंग उपस्थित होता है जिससे चमकता है और शिकार इसकी तरफ आकर्षित होता है। उदाहरण है वडिस या एंगलर मछली और लोफियस या एंटीनेरियस। तो इस प्रकार ये ऑस्ट्रिक्थिक मछलियां हैं। तो ऑस्ट्रिक्थिक मछलियों का यहाँ पर ये वर्गीकरण समाप्त होता है। धन्यवाद।